Alright we back family so shiny Heatran and shiny mega Aerodactyl आपको दोनों रेट्स में दिखने वाले हैं mega raids and five star raids में। सो, अगर मैं बात करूं यहाँ पर इन दोनों पॉकेमॉन्स की आपके लिए क्या यूजफुल है कैसे आप इन्हें इजीली गेट कर सकते हैं एंड ऑल्सो heatran के लिए कुछ ट्रिक्स होंगी टिप्स होंगी एंड ऑल्सो यहाँ पर mega aerodactyl के लिए भी कुछ टिप्स होंगी मेरी तरफ से एंड क्या यूजेस हैं बेस्ट कौन सा एंड mega aerodactyl से रिलेटेड एक स्पेशल चीज बताऊंगा इंटरेस्टिंग चीज बताऊंगा आगे मैं शेयर करता हूँ। So Heatran fire and steel type Pokemon है बात करूं इसके अटैक की अटैक 251 डिफेंस 213 एंड स्टेमिना 209। ऐसा नहीं बोलूंगा पोकेमॉन यूजफुल नहीं है, बहुत जगहों पर आप यूज कर सकते हैं, बहुत सारी बैटल्स में यूज कर सकते हैं। रेड बैटल्स के जो लेजेंडरी पोकेमॉन्स होते हैं उनके जो काउंटर्स होते हैं वहां पर भी इसे अच्छे से यूज कर सकते हैं। लाइक जीबीएल में भी कुछ कुछ ट्रेनर्स यूज करते हैं, लेकिन इतना मैं उससे यूजफुल नहीं बोलूंगा। लाइक जीबीएल में आपको यूज करना चाहिए, और भी अच्छे अच्छे लेजेंडरी पोकेमॉन्स हैं जो जीबीएल में यूज कर सकते हैं और करने भी चाहिए आपको। लेकिन heatran को मैं रेड बैटल्स में ज्यादा प्रेफर करता हूं, ना कि जीबीएल एंड पीवीपी बैटल्स में। सो ये आप समझ गए होंगे, द बेस्ट नहीं है लेकिन यूजफुल लेजेंडरी पोकेमॉन है, तो आपके पास है तो आपको इसे अच्छे से यूज करना चाहिए। बात करूं इसके बेस्ट मूव्स की, सो फायर स्पिन हो जाता है इसका best fast move and flame thrower हो जाता है आपका इसका बेस्ट चार्ज मूव। तो आपके पास heatran है तो ये दो मूव्स आपके पास होने चाहिए, आपके लिए ज्यादा यूजफुल रहेगा। Anyways Heatran fire and steel type Pokemon है, तो fire and steel type Pokemon कोई होता है तो उसकी weakness fighting ground and water, और ग्राउंड के सामने तो ये कुछ ज्यादा ही ऑलमोस्ट डबल वीक है ग्राउंड के सामने। सो या पैराचॉम्प, ग्राउडॉन, माचैम्प इनके अच्छे से काउंटर बना सकते हैं एंड इसके सामने रेड्स में यूज कर सकते हैं उन पॉकीमोन्स को जो आप समझ भी गए होंगे। एंड ऑल्सो कुछ मेरी तरफ से बातें कि अगर आप यहां पर जीबीएल में रैंक 20 पर हैं तो आप जनवरी 7 से जनवरी 15 तक आप इसे उसके थ्रू भी गेट कर सकते हैं। अगर आप यहां पर तीन बैटल एक सेट में जीत जाते हैं तो या वहां से भी आप गेट कर सकते हैं। कुछ और भी चीजें बहुत बार आ चुका है, इस वजह से मैं ज्यादा इस पर फोकस भी नहीं कर रहा हूं आपका, आप सबका आपको ऑलरेडी बहुत कुछ पता भी होगा heatran के बारे में। ओके, सो नेक्स्ट बात करते हैं mega aerodactyl को लेकर। सो mega aerodactyl आप सबके लिए जनवरी 7 से फेब 2 तक रहेगा रेट्स में। आप मेगा रेट्स उसकी करके मेगा एनर्जी कलेक्ट करके देन फिर आप इसे इवॉल्व कर सकते हैं, अपने अपने aerodactyl को मेगा में इवॉल्व कर सकते हैं। लाइक और कुछ बातें हैं लाइक मूव सेट की और ऑल्सो यहाँ पर आपके लिए काउंटर्स क्या होंगे, सब कुछ मैं आपके साथ प्रॉपर शेयर करता हूं। तो यहां पर आप समझ गए होंगे एक rock and flying type Pokemon की जो वीकनेस होती है वो होती है friends ice, electric, rock, steel and water. So इसके काउंटर भी आप समझ गए होंगे, लाइक मेटाग्रॉस इसका बेस्ट काउंटर हो सकता है, जैक्रोम आप अच्छे से यूज कर सकते हैं एंड ऑल्सो यहाँ पर कायोगर और भी कुछ यहाँ पर राइपीरियर, इलेक्ट्रोवायर, राइकू, ये कुछ पोकेमॉन्स और हैं जो आप इजीली इसके सामने यूज कर सकते हैं बैटल्स में मेगा रेड्स के टाइम पर एंड इजीली इसे डिफीट कर सकते हैं। थोड़ा तो यहाँ पर हार्ड होता ही है मेगा पोकेमॉन्स को, इतना ईजी नहीं होता है, लेकिन फिर भी अच्छे काउंटर्स होंगे तो आप जल्दी यहाँ पर बीट कर पाएंगे। ऑल्सो पार्टली क्लाउडी इसका वेदर बूस्ट हो जाता है एंड ऑल्सो यहाँ पर विंडी भी इसका वेदर बूस्ट हो जाता है। एंड वेदर बूस्ट कैसे फाइंड करना है मैंने उस पर प्रॉपर वीडियो बना रखी है, चाहे तो आप वो वीडियो चेक कर सकते हैं। नॉन वेदर बूस्ट पर जो इसकी 100 आईवी सीपी होगी वो होगी फ्रेंड्स 1500 1990 एंड वेदर बूस्ट पर इसकी जो 100 आईवी सीपी होगी वो होगी फ्रेंड्स 1988। सो या अगर आपको मिलता है 100 आईवी तो या बेस्ट ऑफ लक आप सबको उसके लिए। मे बी शायद आपको शाइनी भी मिले। आ, कुछ यहाँ पर और चीज़ों की बात करूँ, एक और आपके साथ शेयर करनी थी मुझे यहाँ पर कि mega aerodactyl जैसे ही आपके पास होगा तो आपके पास Pokémon Go के अंदर बेस्ट रॉक टाइप पोकेमोन आ जाएगा, जब तक mega aerodactyl से ऊपर कोई नहीं आता है। लाइक मैं बात करूँ यहाँ पर मेगा टाइंटार नहीं आता है तब तक ही आपके लिए बेस्ट रॉक टाइप पोकेमोन हो जाएगा Pokémon Go के अंदर। So best rock type Pokemon अगर आपके पास है तो आपको उसे गेट करना चाहिए, आपको उसे इवॉल्व करना भी चाहिए एंड यूज़ भी करना चाहिए। एंड एक और बात मैं बोलना चाहूँगा चाहूँगा कि आप रेड पास इस पर इतने भी ज़्यादा यूज़ मत करना। लाइक मेगा पोकेमोन्स की सबसे ज़्यादा नीड कहाँ होती है हमें, वो होती है फ्रेंड्स जहाँ पर रेड्स में प्लेयर्स नहीं आते एंड आपको बेस्ट काउंटर्स चाहिए होते हैं पोकेमोन्स के। देन आप यहाँ पर इवॉल्व करते हैं किसी मेगा पोकेमोन को, जो वो लेजेंडरी पोकेमोन है या जिसकी आप बैटल करने, जिसके सामने बैटल करने जा रहे हैं वो उस पोकेमोन के सामने वीक है। सो आप मान लीजिए यहाँ पर सामने कोई ऐसा पोकेमोन है जो aerodactyl के साम, आ, के सामने वीक है, सो आप mega aerodactyl इवॉल्व करेंगे, देन फिर आप उसे यूज करेंगे तो आपके लिए अच्छा काउंटर हो जाता है एंड आप इजीली उस लेजेंडरी पोकेमोन को बीट कर पाएंगे कम ट्रेनर्स में भी। लेकिन अगर आप ऐसे एरिया में जहां पर अच्छी खासी प्लेयर्स आ जाते हैं सो मेगा पर इतना भी आपको नहीं करना चाहिए। हाँ, कुछ रेट्स तो आपको करनी चाहिए जो नॉर्मल सी बातें हैं, लेकिन इतने भी रेट पास वेस्ट मत करना, यूज मत करना। एनीवेज ये कुछ चीजें थी आप सबके लिए। ऑल्सो मूव सेट की बात करूं तो आपके लिए फास्ट मूव्स में इसके होंगे rock throw, steel wing, bite and charge move moves में होंगे rock slide, earth power, hyper beam, ancient power and iron head. And also एक बात और बोलना चाहूंगा, लेवल 40 पर जो इसकी मैक्स सीपी होगी वो होगी फ्रेंड्स 4118 एंड लेवल 50 पर 4655 मैक्स सीपी होगी। सो कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है। सो या अच्छे से यूज़ कर सकते हैं एंड अच्छे से प्ले कर सकते हैं। मैंने कुछ चीज़ें शेयर करी हैं आपके साथ दोनों पोकेमोन्स को लेकर, लेजेंडरी को भी लेकर एंड मेगा को भी लेकर। सो या ये था गाइस इस वीडियो में। I hope अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो तो शेयर कर देना। मैं आपका we back मिलता है किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए we back family को we back की तरफ से बाय।